हेलो बच्चों, आज करेंगे हम कक्षा पाँच की गणित की कार्यपत्रक नंबर बीस और इसमें हमें दिया गया है पाठ नंबर छः, मैं तेरा गुणनखंड गुणज तू मेरा। तो चलिए शुरू करते हैं कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न नंबर एक का पहला भाग देखिए, उन सभी संख्याओं को रंग करो जो पाँच से विभाजित हो सकती हैं। यहाँ पर आपको एक से लेकर चालीस तक की संख्याएँ दे रखी हैं। आपको उन संख्याओं पर रंग भरना है जो पाँच से भाग हो जाती हैं। तो ऐसी संख्याओं पर बच्चों हमने लाल कलर का बॉक्स बना दिया है, आप इनमें रंग भर लीजिए। दूसरा भाग देखिए, किन्हीं पाँच संख्याओं को लिखो जिनको आपने रंग किया है, यानी जो पाँच से भाग हो सकती हैं, और इनको अलग-अलग संख्याओं के गुणा के रूप में लिखिए, जैसे यहाँ पर एक करके दिखाया गया है। दस को हम लिख सकते हैं एक गुणा दस या दो गुणा पाँच या पाँच गुणा दो या फिर दस गुणा एक। तो हमने जो पांच संख्याएं ली हैं वो हैं पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस और पैंतीस। और आगे इस टेबल में हमने इनको अलग-अलग संख्याओं के गुणा के रूप में लिखकर दिखा दिया है। बच्चों आप इसे ध्यानपूर्वक देख करके लिख लीजिए। प्रश्न नंबर दो, निम्न संख्याओं को किन्हीं दो संख्याओं के गुणा के रूप में लिखिए, जैसा कि उदाहरण में दिखाया गया है। एक संख्या बीस है, इसको हम लिख सकते हैं दो गुना दस या फिर चार गुना पाँच या फिर एक गुना बीस। और इसी तरीके से हमें बाकी की संख्याओं को लिखना है। छत्तीस को हम लिखते हैं तीन गुना बारह और तीन गुना छः। चालीस को हमने लिखा चार गुना दस और पाँच गुना आठ। चौबीस को लिख सकते हैं तीन गुना आठ या फिर चार गुना छः। और अट्ठारह को लिख सकते हैं दो गुना नौ या तीन गुना छः। जो संख्याएं बिना कोई शेषफल बचाए किसी संख्या को पूर्णतः भाग कर देती हैं, वे संख्याएं उसकी गुणनखंड कहलाती हैं। तो कोई भी संख्या अगर किसी और संख्या को पूरा पूरा भाग कर देती है तो पहले वाली संख्या गुणनखंड कहलाती है। जैसे एक, दो, तीन, छः और नौ, ये सभी संख्याएं हैं और अठारह को पूरा पूरा भाग कर देती हैं, तो ये सभी संख्याएं अठारह की गुणनखंड हैं। प्रश्न नंबर तीन, दी गई संख्याओं के सभी गुणनखंडों पर गोला लगाओ। अब यहाँ पर आपको एक संख्या दे रखी है और उसकी कुछ और संख्याएं दे रखी हैं। आपको दी गई संख्याओं में से उस संख्या के गुणनखंड पहचान करके उन पर गोला लगाना है, यानी कि वह संख्या उन संख्याओं से कट जाती है तो उस पर गोला लगा देना है। तो जैसे पंद्रह का जो गुणनखंड है वो है एक, तीन, पाँच और पंद्रह। चौबीस के गुणनखंड हैं एक, दो, तीन, चार, आठ और बारह। छब्बीस के गुणनखंड हैं एक, दो और तेरह। उनचास के गुणनखंड हैं एक और सात।
प्रश्न नंबर चार, चालीस के सभी गुणनखंडों, संख्याएं जो चालीस को भाग करती हैं को लाल रंग करो और पचास के सभी गुणनखंडों को हरा रंग करो। तो आपको यहाँ पर एक से पचास तक की संख्याएं दे रखी हैं। जो चालीस के गुणनखंड हैं, यानी कि जो संख्याएं चालीस को भाग कर सकती हैं उन पर आपको लाल रंग करना है और जो संख्याएं पचास को भाग कर सकती हैं उन पे आपको हरा रंग भरना है। तो बच्चों यहाँ पर हमने चालीस के जो गुणनखंड हैं उन पे हमने लाल गोला बना दिया है और पचास के गुणनखंडों पर हमने हरा गोला बना दिया है। आप इनमें रंग भर लीजिए। अब देखिए आगे, चालीस और पचास के सभी समान गुणनखंडों यानी कि उन संख्याओं पे जिनमें आपने दोनों रंग भरे हैं उनको लिखना है। तो ऐसी संख्याएं जिनमें दोनों रंग भरे गए हैं वो हैं एक, दो, पाँच और दस। प्रश्न नंबर पाँच, निम्न संख्याओं के कम से कम तीन गुणनखंड लिखिए। अब आपको नीचे कुछ संख्याएं दे रखी हैं, इनके कम से कम तीन गुणनखंड लिखने हैं। तो पहला करते हैं हम, चौबीस के तीन गुणनखंड होंगे तीन, चार और छः। बत्तीस के मैंने लिखे दो, चार और आठ। बारह के गुणनखंड लिखे हैं मैंने दो, चार और छः। बीस के गुणनखंड लिखे हैं एक, पाँच और दस। बच्चों आप इनके अलावा इनके कोई और भी गुणनखंड लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर छः, हाँ या नहीं लिखकर तालिका को पूरा कीजिए। अब यहाँ पर कुछ संख्याएं दे रखी हैं, आपको बताना है कि वो तीन का गुणज है या नहीं और छत्तीस का गुणनखंड है या नहीं। तो चलिए करते हैं पहले तीन का गुणज। पंद्रह तीन का गुणज है, दस नहीं, तेरह भी नहीं है, चार भी नहीं है, छः संख्या जो है वह तीन का गुणज है, इक्कीस तीन का गुणज है और बारह तीन का गुणज है। अब देखिए पंद्रह छत्तीस का गुणनखंड नहीं है, दस भी छत्तीस का गुणनखंड नहीं है, तेरह गुणनखंड नहीं है, चार छत्तीस का गुणनखंड है तो हमने हाँ लिखा, छः भी छत्तीस का गुणनखंड है हमने लिखा हाँ, इक्कीस गुणनखंड नहीं है और बारह छत्तीस का गुणनखंड है तो हमने हाँ लिख दिया। प्रश्न नंबर सात देखिए, पहला चालीस और पचास के बीच छः के कोई दो गुणज लिखने हैं। तो बच्चों गुणज का मतलब होता है ऐसी संख्या जो छः के पहाड़े में आती हो। तो चालीस और पचास के बीच में छः के पहाड़े में आने वाली संख्याएं हैं बयालीस और अड़तालीस। दूसरा देखिए, पंद्रह और बीस के बीच चौंतीस का कोई एक गुणनखंड लिखना है। तो गुणनखंड का मतलब है वह संख्या जो पूरा पूरा भाग कर देती हो। तो पंद्रह और बीस के बीच सत्रह ऐसी संख्या है जो चौंतीस को भाग कर सकती है। तीसरा देखिए, पचास और सत्तर के बीच नौ के कोई तीन गुणज लिखने हैं तो वो होंगे चौवन, तिरसठ और सत्तर। तो बच्चों ये हमने worksheet को हल कर लिया है। अन्य विषयों की worksheet के आंसर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।